गुलाब जामून यह नाम सुनते ही आपके मुँह में मिठास आ गया होगा और इसको अगर आपको खरिदना होगा तब दुकान पर जाएंगे, मिठाई के दुकान पर तब गुलाब जामून मिलेगा, लेकिन नहीं, हमारे ज़ा, हमारा जो नेचर है, उस नेचर में भी गु और उससे भी गुलाब जामुन फल के रूप में निकलता है और स्वात उस गुलाब जामुन से कई गुना बढ़िया रहता है तो एक आप जो मेरे सामने ये पेंड देख रहे हैं आप पहले इस पेंड को देख लीजिए और उसके बाद हम बात करेंगे कि ये गुलाब और उनके ही हम फार्म में आये हुए हैं और उन्हों नहीं इस चीज का हमें जिक्र किया तो मन्हें सचा कि हमारे दर्सकों को बता ही दिया जाए शरीओ गुलाब जामुन का पेेंड हैंand जो प्ल विलकुल ये पेर हैं स्थ परतिसाथ पेर ही इसको का जाना का जाना दरसल मैं बहुत कम सब्दों में आपको बता दूं कि 28 फरवरी 2020 को जाद़पुर इनवर्सिटी में मेरा गे बैख्यान हुआ था डॉक्टर मेगनाद साह ओडिटोरियम में और वहीं से आने के बाद यह स्टेशन पर जब थोड़ा समय मिला और चले गए सब्जी मार्केट तो वहां देखे इतना इतना बड़ा हरा हरा फल जिग्यासा हुई चुकि कभी देखा ने था बिहार में हमने पूछाई क्या है भाई तो कहा यह गुलाब जामुन है तो गुलाब जामुन कैसा स्वाद है तो सर बहुत मिठा है और बिलकुल गुलाब की खुसवू है इसमें जिग्यासा हुई कीमत पूछा तो कहा चार सा रुपे कीलो एक केजी हमने खरीद लिया और वहां से आने के बाद उसको खाया भी और उसी बीज को लगाया उसी बीज से ये पोधा हुआ है 2020 में लगाया है और ये 24 है चार साल का पोधा है देख लिया जै फल तो पिछले दो साल से फल आ रहा है इतना चोटा ततवीज फल आने लगता है फल इसमें दिसंबर के लास्ट में मंजर आना शुरू हो जाता है और मंजर का क्रम एक साथ नहीं चलता है कुछ फल बन गया जैसे आप देखिए कि उपर फूल आया है और फिर फल का आखार भी आखार आ गया है यह देख रहा है ना, ता उसमें फल का आकार आ गया है, तो फल करीब करीब अपरेल मई में पुरा मेच्योर हो जाता है और जब तक वा पूरी तरह से पिला नहीं हो जाता है, तब तक पोधा से गिरता भी नहीं है, अचा पने आप गिरता है, तोरनी ज़रूरत है, हम क्यों मिठास भर जाती है और खुस्भू मेरे खेल से कुछ ज़्यादा ही महसूस होती है इसको हमने महसूस किया और लोग भी मैसूस कि लोग करते हैं सुगर इसने में जो शुगर का चल रहा हैU कहीं ने कहीं को डूसरा चोता इसके शिकार दिख रहा है तुगर के रोगियों के लिए में पूरे विस्वास के साथ आपको कर रहा हूँ चुकि आप पत्रकार है तो आप खुलम खुला चला सकते हैं कि मदुमेर रोगियों के लिए एक कहीं से नुकसान दें नहीं है। लोग मिठाई के बारे में बोलते हैं, यह तो मैं फ़ल की बात आपके सामने में पता रहा हूँ, कास के आप दो महना के बाद आते तो आपको फल भी मिलता देखने को, और इसके बाद उस खेत में ये हरा है, उस वगल पूरा हुआइट है दूद की तरह, और उस खेत में अजला ही रहेगा उजला ही रहेगा ग्रीन से सुरू होगा पूरा वाइट हो जाएगा उसमें पूरा पानी भरा हुआ है पूरी तरह से तो इसको और भी अपने रिसर्च किया कि कि इन चीजों में मददगार सामी देखिए सबसे ज्यादा तो ये बलबर्धक हमको लगा कि अदभूत ताकत चुकी इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं मिलेगा आपको अदभूत फल है जिसमें आपको जरा सावी नमी नहीं मिलेगी पूरा सुखा हुआ ड्रा है कच्छा है लेकिन ड्रा है आईएगा मैं स्वागत करूंगा उसका पोधा के लिए सही है कि मतलब लगा सकते हैं बिलकुल लगा सकते हैं कहीं भी लगा सकते हैं बिलकुल लगा सकते हैं कहीं भी लगा सकते हैं तो यह गुलाब जामुन का जो पेड़ है और इसका बीज से ही देखिए तो पैउधा निकल रहा है यानि कि हम मध्यपूरा में है और मध्यपूरा जिले में है तो चुकि कोशी का छेत्र है तो बालू अला इलाका है बालू भी है तो उस छेत्रों में इसकी खेती लग रहा ह है प्ल भी आ रहा है जो सफल उधारन कहा जा सकता है तो और भी जगों में बिहार के और बी जो उपजाओ जयमिने वहां पर भी हमें हैं बगल में आपको चेरी मिलेगा बादाम पिस्ता मिलेगा वह चेरी है कि अगर आप सौखीन है पेड़ पौधों के और कुछ अलग फल को तो आप इसको भी असानी से लगा सकते हैं वैसे तो भारती जी को कलकत्ता से इस पौधे को इन्होंने लेके आए इसके बीज समाफी चाहता हूं जो इसका फल है उसका ही बीज लगाया और आज अपना पूरा अकार ले चुका है लेकिन आप भी चाहते हैं तो आप भी कर सकते हैं और वहां पे 400 रूपे रेट है थोड़ा सम मार्केटिंग की जुरूरती होंगी लेकिन ये कहा जा सकता है कि अब गुलाब जामून आपको क्यों दुकान पेहनी मिलेगा बलकि अब आपको पेंड से फ झाल झाल